नमस्कार। अगला टॉपिक है हमारा राजस्थान संभाग और जिले। इस टॉपिक से संबंधित जितने भी सवाल अब तक एग्जाम्स में पूछे गए हैं उन सब का कमल्टिव सार इस वीडियो में है, तो ध्यान से देखिए और सुनिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला सवाल है कि राजस्थान में संभागों और जिलों की संख्या क्रमशः है, तो ध्यान रखना इसका सही आंसर होगा सात संभाग और तैंतीस जिले। ये कौन कौन से हैं और कब कब है, इसका विवरण हम लोग अभी पढ़ते हैं या अभी इसका अध्ययन करते हैं। देखिए, राजस्थान को सात संभाग और तैंतीस जिलों में बांटा गया है। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को पुनर्गठन के समय राजस्थान में जिलों की संख्या छब्बीस थी। तो एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को पुनर्गठन के समय राजस्थान में जिलों की संख्या छब्बीस थी। अब वर्तमान में तैंतीस है, तो ये और सात कौन कौन से हैं, तो वो सीरियल से सत्ताईसवां जिला धौलपुर पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ बयासी को बना था। अगले जो तीन हैं वो एक ही तिथि को दस अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे को गठित किए गए थे और ये बारह, दौसा और राजसमंद। तीसवें नंबर पर राजसमंद, उनतीसवें पे दौसा और अट्ठाईसवें पे बारह जिला है। अगला सवाल है हमारा, या अगला जो जिला है इकतीसवां, वो ये है हनुमानगढ़। तो इकतीसवां है हनुमानगढ़, ये बारह जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे को गठित हुआ था। बत्तीसवां जिला करौली और ये उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ संतानवे को गठित हुआ था। और लेटेस्ट और सबसे नया जिला तैंतीसवां जिला प्रतापगढ़ छब्बीस जनवरी दो हज़ार आठ को गठित हुआ था। तो ध्यान रखना, अब तक कुल सात संभाग और तैंतीस जिले हैं। हाल ही में एक कमेटी गठित की गई है जो नए जिलों के गठन के बारे में सिफारिश देगी, पर वो अगले बजट तक होगा। अभी तक पूछे तो सात संभाग और तैंतीस जिले ही इसका सही आंसर मान्य होगा। अब हमारा अगला सवाल है कि राजस्थान का सत्ताईसवां जिला कौन सा बनाया गया था? तो इसका सही आंसर कौन सा होगा? अभी पढ़ा हमने, धौलपुर। निम्नलिखित में से किस वर्ष बारह को राजस्थान के पहले के कोटा जिले से अलग करके बनाया गया है? ये हाल ही में पुलिस कांस्टेबल चौदह मई दो हज़ार बाईस को पूछा गया है। इसका सही आंसर होगा उन्नीस सौ इक्यानवे में, अभी हमने ऊपर देखा भी है। अगला है हमारा सवाल, वो सवाल ये है कि निम्नलिखित में से किस वर्ष प्रतापगढ़ को राजस्थान का तैंतीसवां जिला घोषित किया गया? ये ये भी रिसेंटली पुलिस कांस्टेबल के दो हज़ार बीस वाले एग्जाम में पूछा गया और अभी हमने देखा ही था, ये दो हज़ार आठ में प्रतापगढ़ को राजस्थान का तैंतीसवां जिला बनाया गया है। अगला सवाल है हमारा, और वो ये है कि गंगानगर से हनुमानगढ़ जिले का गठन कब हुआ था? इसका सही आंसर हो जाएगा बाईस सॉरी बारह जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे को, बारह जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे को। अगला सवाल है हमारा, दौसा जिले का गठन कब हुआ था? अभी हमने पढ़ा था बीडीआर, बारह, दौसा और राजसमंद, अट्ठाईस, उनतीस और तीस। तो ये उन्नीस सौ इक्यानवे को गठित हुआ था। अब हमारा अगला सवाल है और वो सवाल ये है कि करौली जिले का गठन हुआ था। करौली जिले का गठन अगर हमसे पूछे तो वो 19 जुलाई उन्नीस सौ संतानवे को हुआ था। 19 जुलाई उन्नीस सौ संतानवे का। ये सारे हम पहले जो व्याख्या देखी थी उसमें पढ़ चुके हैं, इसलिए हमारे लिए कोई ज़्यादा टफ नहीं है। बस आप इनको एक सरसरी निगाह से देख लें ताकि एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन रिपीट हो तो आपका गलत ना हो। अगला सवाल है हमारा कि राजस्थान के संभागों का वह समूह जिसका क्षेत्रफल पचास हजार वर्ग किलोमीटर से ज़्यादा है, जेल प्रहरी बी इक्कीस दस दो हज़ार अठारह को पूछा गया था। इसका सही आंसर होगा जोधपुर और बीकानेर। अगला सवाल है हमारा, एक बार ये देख लेते हैं हम लोग कि संभागवार क्षेत्रफल कुल कितने किलोमीटर में है घटते क्रम में। तो अगर ये सवाल एक नया बने कि सबसे ज़्यादा संभाग में क्षेत्रफल किसका है तो वो है अपने जोधपुर का, एक लाख सत्रह हज़ार आठ सौ वर्ग किलोमीटर। अगर बीकानेर का पूछे तो चौंसठ हज़ार सात सौ आठ वर्ग किलोमीटर, अजमेर का तियालीस हज़ार आठ सौ अड़तालीस वर्ग किलोमीटर, उदयपुर का छत्तीस हज़ार नौ सौ बयालीस वर्ग किलोमीटर और जयपुर का लमसम इसके समान, मतलब जयपुर और उदयपुर का लगभग समान है छत्तीस हज़ार छः सौ पंद्रह वर्ग किलोमीटर, कोटा चौबीस हज़ार दो सौ चार वर्ग किलोमीटर और सबसे न्यूनतम क्षेत्रफल वाला संभाग है भरतपुर अठारह हज़ार एक सौ बाईस वर्ग किलोमीटर। अगर यहाँ से दो सवाल बनते हैं कि सबसे ज़्यादा सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला संभाग कौन सा है तो उसका आंसर होगा जोधपुर, सबसे कम या न्यूनतम क्षेत्रफल वाला तो इसका आंसर होगा भरतपुर। और ऐसे कौन से दो संभाग है जिनका क्षेत्रफल लगभग समान है तो वो उदयपुर और जयपुर होगा। इन्हीं के आधार पर आगे सवाल बने हैं एग्जाम्स में, चलिए हम उनको देखते हैं। ये आगे ये देख ही लेते हैं कि किन दो संभागों का क्षेत्रफल लगभग समान है। तो अभी हमने पढ़ा जयपुर, इसका सही आंसर होगा। चलिए अगला सवाल। अगला सवाल है हमारा ये कि जोधपुर संभाग के क्षेत्रफल के एक तिहाई क्षेत्रफल वाला राजस्थान का कौन सा संभाग है? तो इसका सही आंसर तो अभी हमने देखा है ऊपर उदयपुर होगा, लेकिन जो उत्तर कुंजी थी जेल प्रहरी शिफ्ट वाली, इसमें जयपुर संभाग को माना गया था। तो आप फैक्ट्स के बेस पे ये क्लेम कर सकते हो कि इसका सही आंसर उदयपुर है। राजस्थान बोर्ड की बुक्स में भी ये दिया हुआ है। आगे देखिए आप लोग, और अगला सवाल हमारा ये है कि निम्नलिखित में से राजस्थान के किन दो संभागों के अधीन जिलों की संख्या समान है? मतलब कौन से ऐसे दो संभाग हैं जिनमें जिलों की संख्या समान है? तो ये जोधपुर और उदयपुर, इन दोनों में जिलों की संख्या समान है। तो ये आप वैसे देख भी सकते हो, है ना, ये राजस्थान का मैप है जो आपको हर एक स्टूडेंट को याद होना चाहिए। तो पता ही हुआ भी है कि जो अपना जोधपुर संभाग है उसमें छः जिले हैं, उदयपुर में भी छः जिले हैं, जयपुर में पाँच जिले हैं, कोटा में चार हैं, बीका बीकानेर में चार हैं और जो अजमेर है इसमें भी चार हैं और भरतपुर में भी चार हैं। तो ध्यान रखना जो अपना उदयपुर और जो जोधपुर है इसमें छः छः जिले हैं। और ऐसे भी संख्या पूछ ले तो कोटा, बीकानेर, टोंक, भरतपुर, इनमें भी चार चार जिले हैं, ये जिलों की संख्या से ये समान है। अगला सवाल हम देखते हैं और वो सवाल है हमारा ये कि राजस्थान के उदयपुर संभाग में जिलों की संख्या कितनी है? तो इसकी संख्या हो जाएगी छः। उदयपुर में अभी हमने पढ़ा ही था, जोधपुर में भी छः, उदयपुर में भी छः, जयपुर में पाँच और बाकी जो चार बचे हैं उनमें सब में चार चार। अब हम अगला सवाल देखते हैं और वो सवाल ये है हमारा कि राजस्थान की संभागीय व्यवस्था के बारे में कौन सा कथन असत्य है? कि भरतपुर संभाग राजस्थान के कुल क्षेत्रफल का 5.2 प्रतिशत भाग है। अजमेर में चार जिले हैं और ये केंद्रीय स्थिति वाला संभाग है। राजस्थान में किसी भी संभाग का क्षेत्रफल एक लाख वर्ग किलोमीटर से ज़्यादा नहीं है। राजस्थान में चार जिले वाले संभागों की संख्या चार है। तो तीसरा ये कि राजस्थान में किसी भी संभाग का क्षेत्रफल एक लाख किलोमीटर से ज़्यादा नहीं है। जोधपुर का अभी हमने देखा है कि एक लाख किलोमीटर से ज़्यादा है। अब हमारा अगला सवाल, और वो सवाल ये है कि राजस्थान के किस संभाग में सबसे अधिक जिले हैं? तो सवाल के अनुसार जोधपुर, उदयपुर होता तो दोनों आंसर होता। डूंगरपुर किस संभाग में स्थित है? इसका सही आंसर होगा उदयपुर। राजस्थान का तैंतीसवां जिला जो 2008 में बना है किस संभाग में? तो ये भी अभी हमने देखा है, इसका भी सही आंसर होगा उदयपुर। प्रतापगढ़ भी उदयपुर में है। अगला सवाल है हमारा कि भरतपुर संभाग में कुल कितने जिले हैं? अगला हम देखते हैं, संभाग एवं जिलों का सही युग्म है। जो संभाग है और जिलों का सही युग्म है वो रेट में पूछा गया है। तो ये अजमेर, ये देख लेना एक बार आप, अजमेर में अजमेर, नागौर, टोंक और भीलवाड़ा, ए एन टी बी, ये भी ध्यान रख लेना आप शॉर्ट ट्रिक ऐसे भी, या जैसे अब इसका कोई विशेष वैल्यू नहीं है। तो अब आप अगला देखो, अगला सवाल है हमारा कि अजमेर राजस्थान का छठा संभाग कब बना था? तो इसका सही आंसर होगा उन्नीस सौ सतासी में बना था। अलवर जिला किस संभाग में स्थित है? तो अलवर जिला जयपुर संभाग में स्थित है। सवाई माधोपुर किस संभाग में है? तो सवाई माधोपुर ध्यान रखना ये भरतपुर संभाग में है। अगला सवाल है हमारा, किन वर्षों में संभागीय आयुक्त के पद को समाप्त कर पुनर्स्थापित और पुनर्स्थापित कर दिया गया? मतलब कब तो समाप्त किया और कब इसको पुनर्स्थापित किया गया। तो इसका सही आंसर देख लेते हैं, उन्नीस सौ बासठ में समाप्त और उन्नीस सौ सतासी में पुनर्स्थापित। संभागीय व्यवस्था उन्नीस सौ उनपचास से शुरू हुई थी। मतलब इसका एक सवाल ये कि ये शुरू कब हुई थी? उन्नीस सौ उनपचास से। उस समय पांच संभाग थे, जयपुर, जोधपुर, कोटा, उदयपुर और बीकानेर।
अप्रैल उन्नीस सौ बासठ में मोहनलाल सुखाड़िया ने इन संभागीय व्यवस्था को समाप्त कर दिया, जिसे 26 जनवरी उन्नीस सौ सतासी को हरिदेव जोशी ने पुनः लागू किया था। तो समाप्त करने वाले मुख्यमंत्री का नाम अगर पूछे तो मोहनलाल सुखाड़िया और पुनः प्रारंभ करने वाले का पूछे तो वो हरिदेव जोशी। अब हम अगले टॉपिक की ओर बढ़ते हैं, अगले सवाल की ओर। वो सवाल ये है कि किस अवधि में राजस्थान में संभागीय व्यवस्था अस्तित्व में नहीं रही थी? तो अभी हमने देखा ही है उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ सतासी के दौरान संभागीय व्यवस्था नहीं रही थी। उन्नीस सौ उनपचास से उन्नीस सौ बासठ तक मतलब रही थी, बासठ के बाद सतासी तक नहीं और सतासी के बाद वर्तमान अब तक है। अगला सवाल है हमारा कि राजस्थान में संभागीय आयुक्त व्यवस्था को कब पुनर्जीवित किया गया? अभी देखा हमने उन्नीस सौ सतासी में। अगला सवाल है हमारा और वो सवाल ये है कि सत्ताईसवें जिले सत्ताईसवें जिले के रूप में गठित धौलपुर का क्षेत्र पूर्व में किस जिले या जिलों का भाग था? तो ध्यान रखना इसका आंसर होगा भरतपुर केवल। राजस्थान के पूर्वी भाग में उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश राज्य की सीमाओं से सटा धौलपुर, प्राचीन नाम इसका क्या था? धवलगिरी जिला वर्ष उन्नीस सौ बयासी में भरतपुर जिले से अलग होकर अस्तित्व में आया था। ये भरतपुर जिले से अलग होकर अस्तित्व में आया था। अब हमारा अगला सवाल है और वो ये है कि राजस्थान के नवगठित तैंतीसवें जिले प्रतापगढ़ का गठन किन किन जिलों के क्षेत्रों को मिलाकर किया गया? ये कांस्टेबल परीक्षा और जेल प्रहरी परीक्षा दोनों में पूछा गया है। हम सीधा इसका आंसर देखते हैं और इसका सही आंसर होगा बांसवाड़ा, उदयपुर और चित्तौड़गढ़। इन और चौथा हो गया प्रतापगढ़। तो इनको लेकर नए जिले का गठन किया गया है। तो देखो आप, प्रतापगढ़ जिला उदयपुर के धरियावाद, चित्तौड़गढ़ से छोटी छादड़ी, अरनोद, प्रतापगढ़ तथा बांसवाड़ा से पीपलखूट को बनाकर मिलाकर बनाया गया है। अब अगला सवाल, अगला सवाल ये हमारे सामने कि स्थिति के अनुसार जो युग्म अन्य से भिन्न है वह है। इसका सही आंसर होगा जैसलमेर जालोर से। जैसे बीकानेर में गंगानगर है, डूंगरपुर में बांसवाड़ा है और अलवर में भरतपुर है। तो ये जो, जो कनेक्टेड है। उपरोक्त युग्मों में जैसलमेर और जालोर भिन्न है क्योंकि इनके मध्य में कौन है? बाड़मेर स्थित है, जबकि अन्य जिलों की सीमाएं एक दूसरे से लगी हुई है। अगला सवाल है हमारा और वो सवाल ये है कि राजस्थान के संलग्न जिले हैं, मतलब जो एक दूसरे से कनेक्टेड है, तो इसका सही आंसर होगा सिरोही, पाली और नागौर। उपयुक्त युगों में सिर्फ सिरोही, पाली और नागौर जिलों की सीमाएं आपस में जुड़ी हुई है, इसीलिए इसका सही आंसर है। अब हम अगला सवाल देखते हैं कि कौन से जिला मुख्यालय की तहसील जिले के नाम से नहीं है। ये सवाल काफ़ी बार पूछा गया है, ध्यान रखना। इसका सही आंसर होगा राजसमंद। राजसमंद जिला मुख्यालय राजनगर की तहसील जिले के नाम के समरूप नहीं है, तो ये जो इसकी तहसील है वो इसके नाम के अनुसार नहीं है। अगला सवाल है हमारा, बसवा, लालसोट, महुआ और सिकराई तहसीलें किस जिले के अंतर्गत आती है? तो ये सब दौसा के अंतर्गत आती है। अभी पुलिस कांस्टेबल 16 मई 2022 को हुआ था, उसमें ये सवाल पूछा गया था। अगले सवाल है हमारे वो सवाल ये है कि डूंगला एवं कपासन किस जिले की तहसीलें हैं? इसका सही आंसर होगा चित्तौड़गढ़। चित्तौड़गढ़ जिले की तहसीलें चित्तौड़गढ़, डूंगला, कपासन, भोपाल सागर, निवाड़ा, बड़ी सादड़ी, रावतभाटा, गंगरार, ये भी ध्यान रखना थोड़ा, रश्मि, भदेसर आदि है। अगला सवाल है हमारा, और वो सवाल ये है कि निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए, सही सुमेलित कीजिए। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा चार तीन दो एक, मतलब चित्तौड़गढ़ इल्ली और घोड़े की नाल जैसा इसका आकार है, मतलब चित्तौड़गढ़ का आकार है वो जिले का इल्ली और घोड़े की नाल जैसा है। जैसलमेर का अनियमित बहुभुज जैसा है, टोंक का पतंग जैसा है और सीकर का अर्ध चंद्र एवं प्याले जैसा है। तो ये सवाल अगर पूछे तो इस तरह से ये है। देखिए मुख्य जो आकृतियाँ हैं वो किस तरह से क्या है, एक बार हम देख लेते हैं थोड़ा सा ब्रीफली। वो ये है कि चित्तौड़गढ़ इल्ली और घोड़े के नाल के समान है, उदयपुर ऑस्ट्रेलिया के समान है, ये ध्यान रखना। दौसा धनुष के समान है, जोधपुर मोर या मयूर के समान है, अंग्रे गंगानगर अंग्रेजी के एल अक्षर या कुर्सी के समान है, जालोर समुद्र में गोता लगा दी व्हेल मछली के समान है, जैसलमेर सात भुजाओं वाली अनियमित बहुभुज जैसा है, टोंक समचतुर्भुज या पतंग के समान है। राजस्थान का आकार भी समचतुर्भुज या पतंग के समान है। तो कभी सवाल ऐसे भी आ जाए कि राजस्थान का आकार जैसा जिला कौन सा है, तो उसका सही आंसर होगा टोंक। तो सीकर देखिए आगे, सीकर अर्धचंद्राकार या प्यालेनुमा, अजमेर त्रिभुजाकार, भरतपुर गिलहरी के समान, भीलवाड़ा आयताकार, धौलपुर और करौली बतख के समान और राजसमंद मस्तिष्क पर लगाए गए तिलक के समान। तो ये इनके जिलों के भौगोलिक स्वरूप या भौतिक स्वरूप के अनुसार इनका आकार है। आज का हमारा आखिरी सवाल है इस वीडियो का कि कौन से युग्म सुमेलित हैं, तो इसका जो सही आंसर है वो देख लेते हैं, दो और चार, मतलब जोधपुर अनियमित बहुभुजाकार और जो चार करौली है वो बतखाकार, अभी हमने ऊपर पढ़ा ही है। तो वीडियो देखने के लिए, सुनने के लिए धन्यवाद। अपनी तैयारी ऐसे ही लगातार बनाए रखिए और आपके एग्जाम से पहले पहले तक सारे राजस्थान के इतिहास, भूगोल, राजव्यवस्था और जो सारे टॉपिक्स बनते हैं, कला और संस्कृति, इन सब के प्लस भारत के सभी टॉपिक्स के भूगोल, इतिहास, कला, संस्कृति, इन सब के वीडियो, राजव्यवस्था के वीडियो आपको उपलब्ध करवा दिए जाएंगे। इसलिए आप निश्चिंत रहिए और वीडियो को देखते रहिए। सुनने के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, ऑल द बेस्ट।